हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Consumer Protection का एक केस। तो जो स्टेटमेंट आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है वही स्टेटमेंट मैंने मेरे सामने लैपटॉप में रखी हुई है। तो मैं लैपटॉप में से स्टडी करता हूं, आप मेरे साथ ही स्क्रीन पर इस इक्वेशन को स्टडी करेंगे। प्रखर एक पर्सन है, उसने एक इलेक्ट्रिक आयरन जो हमारी कपड़ा वाली प्रेस होती है वो खरीदी है। कहां से? भारत इलेक्ट्रिकल्स से, एक दुकान से खरीदी है। कुछ टाइम के बाद उसने देखा कि वो प्रेस, वो आयरन वाली प्रेस जो भी है अच्छे से काम नहीं कर रही है। उसने इस बात की कंप्लेन दुकानदार से की। दुकानदार ने बोला कि मैं कंप्लेन कंपनी को करूंगा, मैन्युफैक्चरर को करूंगा। अब कंप्लेन ऊपर गई है। जिस मैन्युफैक्चरर के पास कंप्लेन गई, मतलब जिस कंपनी का प्रोडक्ट था उसके पास कंप्लेन गई, उसने प्रोडक्ट को रिप्लेस करने से मना कर दिया, क्योंकि प्रखर चाहता भी यही था कि मेरा प्रोडक्ट रिप्लेस हो जाए, इसलिए उसने शॉपकीपर को कंप्लेन की थी। शॉपकीपर ने कंप्लेन मैन्युफैक्चरर को की थी कि प्रोडक्ट रिप्लेस करके दिया जाए। अब जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसने प्रोडक्ट रिप्लेस करने से मना कर दिया है। अब कंप्लेन करने का मन किसका है? दुकानदार का। प्रखर, प्रखर कंप्लेन नहीं कर रहा है यहां पे, अभी शॉपकीपर कंप्लेन करना चाहता है, किसके अगेंस्ट? कंपनी के अगेंस्ट। तो शॉपकीपर कोर्ट में केस डालना चाहता है कंपनी के अगेंस्ट। क्यों? कंपनी ने प्रोडक्ट रिप्लेस करने से मना कर दिया है। अब क्वेश्चन में हमसे ये पूछा जा रहा है कि क्या जो दुकानदार है भारत इलेक्ट्रिकल्स, क्या ये केस कर सकता है? दूसरी बात आपसे ये पूछी जा रही है कि कंज्यूमर का मीनिंग क्या होता है। सिंपल सी बात है, अगर प्रखर केस करना चाहता वो तो केस कर सकता था, पर इस केस के अकॉर्डिंग केस करने का मन किसका है? भारत इलेक्ट्रिकल्स का, शॉपकीपर का। तो इस केस के अकॉर्डिंग शॉपकीपर कंपनी के अगेंस्ट केस नहीं कर सकता, क्योंकि हमने Consumer Protection एक्ट 1986 में स्टडी किया है कि अगर कोई पर्सन प्रोडक्ट खरीदता है सेल करने के लिए, वो कंपनी के अगेंस्ट केस नहीं कर सकता। जो रियलिटी में प्रोडक्ट को यूज कर रहा है प्रखर कंज्यूमर, वो कंपनी के अगेंस्ट केस कर सकता है। तो इस केस का जो सॉल्यूशन है वो यही है कि शॉपकीपर दुकानदार जो जिसकी बिजली की दुकान है, जिसने प्रोडक्ट सेल किया है, ये पर्सन कंपनी के अगेंस्ट केस नहीं कर सकता, क्योंकि रियलिटी में ये कंज्यूमर नहीं है। इसने प्रोडक्ट परचेज किया था पर सेल करने के पर्पस के लिए, रियलिटी में परचेज किया इसने, यूज किसने किया इसने। अगर इसने केस करना था यहां तक तो बात ठीक है, पर इसने केस किया है या ये केस करने का मन बना रहा है तो ये केस इनवैलिड रहेगा, इलीगल रहेगा, या ये कह लीजिए कि केस अगर चला भी गया वहां पर तो वहीं पर ही रिजेक्ट हो जाएगा। अब दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या है कि कंज्यूमर का मीनिंग क्या है। अगर आपको जानना है कि कंज्यूमर का मीनिंग क्या है तो मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक दिया हुआ है, तो उसको देखकर आप जान सकते हो कि Consumer Protection एक्ट 1986 के अकॉर्डिंग कंज्यूमर रियलिटी में किसको कहा जाता है।